Hello Friends, आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि अगर आपने जो है b.tech किया हुआ है, आपने m.tech कर लिया है और जो है आप इसके बाद b.ed भी कर लिए हैं, तो क्या आप TGT एंड PGT के लिए एलिजिबल होते हैं, क्या आप जो है इसका फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। और साथ ही साथ हम लोग ये भी बात करेंगे कि अगर आपने जो है b.tech किया हुआ है और आपने जो है डीएलएड कर लिया है या फिर जो है आपने b.ed किया हुआ है, तो इसके बाद किस प्रकार से आप टीचर बन सकते हैं, किस लेवल का टीचर बन सकते हैं, ये सारी चीज़ें आज के इस वीडियो में हम लोग कवर करेंगे। तो video को लास्ट तक जरूर देखिएगा, वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं है, वीडियो छोटी ही है, लेकिन सारे पॉइंट जो है हम लोग कवर कर लेंगे। तो चलिए सबसे पहले अगर हम बात करें कि क्या अगर आपने जो है b.tech किया हुआ है या फिर आपने m.tech किया हुआ है, ठीक है, और आपने b.ed भी कर लिया है, तो क्या आप TGT एंड PGT के लिए एलिजिबल हैं? तो देखिए, अगर हम बात करें TGT एंड PGT के लिए eligibility की, तो आप जानते हैं कि इसके लिए जो है आ, सबसे पहले बात तो ये कि TGT एंड PGT में जो है सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन की ज़रूरत होती है। आप जानते ही हैं, जैसे अगर आपको हिंदी से भरना है तो हिंदी के लिए अलग सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन होगा, मैथ से करना है तो मैथ के लिए अलग सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन होगा, इंग्लिश के लिए, एसएसटी के लिए, मतलब कि इसमें सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। तो जैसे मान लीजिए कि अगर हम TGT की बात करें तो आपने इसकी जो eligibility होती है वो ग्रेजुएशन होती है, और ग्रेजुएशन के साथ अगर आपने b.ed कर लिया है, यानी कि ग्रेजुएशन प्लस b.ed है आपका, तो आप TGT के लिए एलिजिबल होते हैं। पॉइंट ये बनता है कि ग्रेजुएशन में जो है किस स्ट्रीम से होना चाहिए। तो ग्रेजुएशन में जैसे अगर आपका जो है आर्ट से है, साइंस से है, कॉमर्स से है, तो तीन स्ट्रीम से अगर आप हैं, इसमें से किसी भी स्ट्रीम से अगर आप हैं तो आप TGT के लिए अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन अगर आप जो है b.tech किए हुए हैं तो आप TGT के लिए अप्लाई नहीं कर सकते हैं, यानी कि आपने b.tech किया है, आपने b.ed कर लिया है, तो भी आप TGT के लिए अप्लाई नहीं कर सकते हैं। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए कि सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन नहीं बन पाता है, ठीक है। अब आप सोच रहे होंगे कि जैसे कि मान लीजिए कि आपने b.tech में जो है मैथ पढ़ा है, आपने जो है साइंस भी पढ़ा है, तो क्या मैथ और साइंस से TGT का एग्ज़ाम दे सकते हैं? वैसे ही अगर हम बात करें PGT के लिए, तो PGT के लिए eligibility क्राइटेरिया होती है आपका पोस्ट ग्रेजुएशन, ठीक है। पोस्ट ग्रेजुएशन में आपका जैसे कि एमए हो या फिर एमएससी हो, एमकॉम हो, कोई भी हो तो आप भर सकते हैं, क्योंकि इसका सब्जेक्ट जो है उससे मैच करता है, यानी कि सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन मिल जाएगा। लेकिन अगर आप m.tech कर लेते हैं तो m.tech करने के बाद आप PGT नहीं दे सकते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन नहीं बन पाता है। वही पॉइंट यहाँ पर भी आता है कि आप सोच रहे होंगे कि मैथ हमने पढ़ा है, हमने साइंस भी पढ़ा है, तो क्या मैथ और साइंस से जो है हम लोग PGT एंड TGT दे सकते हैं? तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आप मैथ और साइंस से भी जो है TGT एंड PGT नहीं दे सकते हैं, क्योंकि वहाँ पर साफ साफ मेंशन किया गया है। जैसे जब आप नोटिफिकेशन देखेंगे जहाँ पर सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन दिया हुआ है, वहाँ पर ये साफ साफ लिखा है मैथ के लिए कि बीए और जो है आपका या तो बीएससी, ये मैथ से है तो ही जो है आप TGT के लिए अप्लाई कर सकते हैं। या फिर अगर हम PGT की बात करें तो उसमें भी यही कंडीशन है, अगर आपका एमएससी या फिर एमए अगर मैथ से है तो आप अप्लाई कर सकते हैं और साइंस के लिए भी वही क्राइटेरिया है, ठीक है। यहाँ पर b.tech और m.tech का कोई भी कहीं पर भी जिक्र नहीं है, तो इसीलिए आप जो है अगर b.tech और m.tech है तो आप TGT एंड PGT से बाहर रहेंगे। क्लियर हुआ कि जो है अगर आप नहीं दे सकते हैं तो क्यों नहीं दे सकते हैं। अब पॉइंट ये आती है कि क्या b.tech एंड m.tech वाले टीचर बन ही नहीं सकते हैं? तो देखिए यहाँ पर जरूर टीचर बन सकते हैं। इनके लिए ये है कि अगर आपने b.tech किया हुआ है और b.tech के बाद जैसे मान लीजिए कि आपने, अ, b.ed कर लिया है या फिर आपने बीटीसी कर लिया है यानी कि डीएलएड कर लिया है, तो आप जो है केवल प्राइमरी एंड जूनियर के लिए ही एलिजिबल होते हैं, यानी कि आप केवल प्राइमरी लेवल और जूनियर लेवल यानी कि 1 से लेकर के 8 तक के बच्चों को पढ़ाने के लिए ही एलिजिबल होते हैं। आप प्राइमरी एंड जूनियर लेवल का ही केवल टीचर बन सकते हैं। ऐसा क्यों? तो ऐसा इसलिए क्योंकि इसमें जो है सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन की ज़रूरत नहीं होती है, इसीलिए, ठीक है। तो उम्मीद है कि आपको सारे पॉइंट्स क्लियर हुए होंगे और वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। और अभी तक आपने वीडियो को लाइक शेयर नहीं किया है तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कर दीजिए। चैनल पसंद आ रहा हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए।